अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम सीखेंगे C++ में स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं। दरअसल C++ में जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो डिफरेंट डाटा टाइप्स को आपस में ग्रुप कर दिया जाता है। इसे प्रैक्टिकली सीखते हैं। सो मैं यहाँ पर IDE code blocks IDE को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर अगर हम रीड करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्ट्रक्चर्स, जिसे हम structs भी कहा जाता है, structs भी कह सकते हैं, are a way to group the several related variables, कि आपके पास डिफरेंट वेरिएबल्स हैं उनको आप आपस में रिलेट कर सकते हैं, इकट्ठे रख सकते हैं इनटू वन प्लेस, एक जगह पर। ठीक है। Each variable in the structure is known as a member of the structure. और जो भी वेरिएबल डाटा होगा, वेरिएबल होगा, उसको हम मेंबर कहेंगे। ठीक है, तो I think इसको डाटा मेंबर भी कहा जा सकता है। सो प्रैक्टिकली करते हैं इसे ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। मैंने यहाँ पर एम्प्टी फाइल क्रिएट की, इसको मैं पहले सेव कर लेता हूँ यहाँ पर क्लिक करने से। ओके, मैंने इसको सेव कर लिया। यहाँ पर C++ का प्रोग्राम का बेसिक स्ट्रक्चर लिखेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप शुरू वाली वीडियोस भी आपने देखी होंगी C++ की, तो आपको ये बेसिक स्ट्रक्चर C++ का क्लियर होगा। ऊपर हेडर फाइल दी है, यहाँ पर मैं नेम स्पेस ऐड कर रहा हूँ जो कि है std। Main function start किया, मेन फंक्शन की बॉडी। ओके, यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर लिखेंगे struct कीवर्ड है, ठीक है, स्ट्रक्चर बनाने के लिए struct कीवर्ड लिखा। अच्छा, यहाँ पर दो चीज़ें याद रखने वाली हैं कि स्ट्रक्चर को हम दो तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। पहले इस तरीके से देखते हैं, फिर दूसरा तरीका, पहला तरीका देखेंगे पहले, फिर दूसरे की तरफ भी आएंगे। struct कीवर्ड लिखने के बाद यहाँ पर हम करली ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे और यहाँ पर अब हम स्ट्रक्चर का जो भी हम डाटा ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, मतलब मेंबर्स ऐड कर सकते हैं, डाटा मेंबर्स। यहाँ पर फॉर एग्जांपल अगर मैं स्टूडेंट का डाटा स्टोर करना चाहता हूँ तो मुझे पहले चाहिए इंटीजर टाइप डाटा जो कि है स्टूडेंट ID। यहाँ पर SID मैं लिख देता हूँ, मतलब कि स्टूडेंट ID मुझे चाहिए। और यहाँ पर स्टूडेंट नेम चाहिए तो स्टूडेंट नेम मोस्टली चांसेस हैं स्ट्रिंग में होंगे। यहाँ पर मतलब कलेक्शन ऑफ करेक्टर्स होती हैं स्ट्रिंग, तो मैं यहाँ पर स्ट्रिंग डाटा टाइप लिख लेता हूँ और यहाँ पर लिख देते हैं स्टूडेंट नेम, SN मतलब स्टूडेंट नेम, राइट। और इसी तरह से मैं स्टूडेंट रिज़ल्ट के लिए इंटीजर एक वेरिएबल ले देता हूँ, स्टूडेंट रिज़ल्ट, S से स्टूडेंट और R से रिज़ल्ट। मुझे स्टूडेंट परसेंटेज चाहिए तो इसके लिए मैं फ्लोट डाटा टाइप ले लेता हूँ।
Student percentage. Okay, तो यहाँ पर अब आपने क्या करना है, अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्रिएट स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर बनाना कैसे है। पहले तो स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद हम डाटा मेंबर्स वगैरह भी हमने करली ब्रेसेस में दे दिए। करली ब्रेसेस में कहाँ पर दिए, ये देखें, ये करली ब्रेसेस में मैंने डाटा मेंबर्स यहाँ मेंबर्स दे दिए। फिर इसके बाद करना क्या है, after declaration specify the name of the structure variable, तो उसका स्ट्रक्चर वेरिएबल का नाम लिखना है। तो यहाँ पर हम सेमी कॉलन से पहले ही देंगे, तो इसको मैं क्या देता हूँ, स्टूडेंट डेटा, राइट। इसी तरह से अगर मैं एक और स्ट्रक्चर वेरिएबल का नाम देना चाहता हूँ तो इसको मैं क्या देता हूँ, स्टूडेंट डाटा 1, तो इसको मैं क्या देता हूँ, स्टूडेंट डाटा 2, ठीक है। इस तरह आप कॉमा लगा के स्टूडेंट डाटा 3 भी कर सकते हैं, या इस तरह का कोई और स्ट्रक्चर वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं। चलिए अभी मुझे स्टूडेंट 2 ही चाहिए तो मैंने 2 रख लिए हैं। अब इन डाटा मेंबर्स को हमने एक्सेस कैसे करना है, इन मेंबर्स को हम इस तरह से एक्सेस करेंगे। सबसे पहले स्ट्रक्चर वेरिएबल का नाम लिखेंगे जो कि यहाँ पर स्टूडेंट डाटा 1, मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट किया, डॉट लिखेंगे, ठीक है, डॉट ऑपरेटर के ज़रिए एक्सेस करेंगे। किसको एक्सेस करना है, मैंने अभी SID को एक्सेस करना है, मतलब स्टूडेंट ID को। तो यहाँ पर मैंने एक्सेस कर लिया। अब इसमें वैल्यू असाइन करनी है, तो मुझे पता है इसका डाटा टाइप क्या है, इंट है, मतलब कि इंटीजर है, तो यहाँ पर इंटीजर वैल्यू मैं स्टोर कर सकता हूँ। यहाँ पर मैंने 20 लिख दिया, स्टूडेंट ID 20 होगी। इसी तरह से मैं बकाया मेंबर्स को भी एक्सेस कर सकता हूँ। स्टूडेंट नेम क्योंकि SN का डाटा टाइप स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग देने के लिए डबल कोट्स यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अली, और यहाँ पर स्टूडेंट रिजल्ट के बारे में भी लिखना है। इसी तरह से मैंने स्टूडेंट परसेंटेज को भी एक्सेस कर लेना है। इसमें पॉइंट वाली वैल्यू हम स्टोर कर सकते हैं। चलें, हमने ये वैल्यू स्टोर कर दी। अब इन वैल्यूज़ को मैं अगर डिस्प्ले करना चाहता हूँ तो वो किस तरह से करूँगा, मैं सी आउट का यूज़ करूँगा। यहाँ पर इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ओके जी, इसको एक मतलब रन, इसको मैंने सेव कर दिया, इसको मैं रन करके चेक कराता हूँ, मतलब कि बिल्ड एंड रन करते हैं इसे।
ये देखें जी, क्योंकि स्टूडेंट आईडी जो है 20 रखी थी, इसलिए स्टूडेंट डाटा 1 से हमने स्टूडेंट डाटा आईडी को एक्सेस किया और यहाँ पर सी आउट में जब शो करवाया तो 20 शो हो रहा है। एंड एल से हम न्यू लाइन पर आ सकते हैं, एंड एल, और फिर इसी तरह से हम स्टूडेंट नेम को भी एक्सेस कर सकते हैं। ओके जी, इसको मैंने सेव किया, यहाँ से बिल्ड एंड रन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ से मैं न्यू लाइन पर आता हूँ एंड एल के ज़रिए और यहाँ पर स्टूडेंट परसेंटेज को अब मैं एक्सेस कर लेता हूँ। आप स्टूडेंट रिजल्ट को भी कर सकते हैं, लेकिन अभी मैंने परसेंटेज को एसपी डाटा को एक्सेस किया है, मतलब कि डाटा मेंबर को या मेंबर को, ये आप देख सकते हैं। ओके, उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब इसके बाद एक और चीज़ है कि हम डाटा स्ट्रक्चर को किस तरह से और तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं डाटा टाइप के तौर पर। तो ये तो वही चीज़ है कि एक्सेस डाटा मेंबर, मतलब स्ट्रक्चर के जो मेंबर्स हैं उनको किस तरह से एक्सेस करना है, डॉट ऑपरेटर के ज़रिए हम एक्सेस कर सकते हैं। One structure in the multiple variables, हम मल्टीपल वेरिएबल्स क्रिएट कर सकते हैं कॉमा के ज़रिए, जिस तरह से आपको मैंने यहाँ पर बताया। तो अभी तो मैंने स्टूडेंट डाटा 1 में ही डाटा असाइन किया ना, स्टूडेंट डाटा 2 में भी डाटा असाइन किया जा सकता है। मसलन कि अब मैं यहाँ पर स्टूडेंट डाटा 2 में डाटा असाइन करना चाहता हूँ तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ और यहाँ से मैं स्टूडेंट आईडी को एक्सेस करूँगा और इसमें वैल्यू मैं कोई रखवा सकता हूँ। मसलन इधर मैंने रखवा दिया 26। ओके, इसी तरह से मैं स्टूडेंट नेम को एक्सेस कर सकता हूँ और इसमें भी नाम लिखवा सकता हूँ। यहाँ पर मैं रखवा देता हूँ वलीद। ओके, यहाँ पर मैंने इसको बिल्ड एंड रन किया, डाटा तो वही शो होगा, लेकिन अब मैं इसका डाटा शो करना चाहता हूँ तो वो किस तरह से करूँगा। यहाँ पर मैं एंड लाता हूँ, लिखता हूँ और न्यू लाइन पर आगे, और अब मैं ये डाटा शो करना चाहता हूँ तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। इसको मैंने सेव किया, यहाँ से बिल्ड एंड रन करते हैं तो ये देखें वलीद भी शो हो रहा है। मतलब ये कि हमने एक मरतबा स्ट्रक्चर बना लिया हुआ है, ठीक है, उसके जितने वेरिएबल चाहें आप उसके बना लें और फिर उन वेरिएबल्स के ज़रिए इन चीज़ों को हम एक्सेस कर सकते हैं। सही हो गया, मतलब कि इन मेंबर्स को हम एक्सेस कर सकते हैं, इन डाटा मेंबर्स को भी आप कह सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ आ रही होगी। अच्छा जी, यहाँ पर आ गया नेम्ड स्ट्रक्चर। ओके, इसे भी प्रैक्टिकली करते हैं। अगर स्ट्रक्चर को आपने डाटा टाइप के तौर पर यूज़ करना है तो वो किस तरह से करेंगे, इसके लिए मैं ऐसा करता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके, और इसको मैं सेव कर लेता हूँ।
इसी को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, अब इसमें करना क्या है कि जो स्ट्रक्चर है ना वो हमने मेन फंक्शन से बाहर बनाना है। ओके, अब यहाँ पर आपने स्ट्रक्चर के वेरिएबल का नाम नहीं देना, अब आपने स्ट्रक्चर को नाम यहाँ पर स्ट्रक्ट कीवर्ड के बाद देना है। तो यहाँ पर मैं स्ट्रक्चर को नाम दे देता हूँ स्टूडेंट। ओके, अब यहाँ पर डाटा को किस तरह से हम एक्सेस किया करेंगे, देखिएगा। यहाँ पर क्या क्या करेंगे, ये समझ लें अब हमारे पास डाटा टाइप है, तो हम स्ट्रक्चर को यूज़ कर रहे हैं एज अ डाटा टाइप के तौर। तो ये हमारे पास क्या है अब डाटा टाइप के तौर पर, तो हम यहाँ पर डाटा टाइप लिखेंगे स्टूडेंट और वेरिएबल बना लेते हैं स्टूडेंट वन, मतलब कि S1 मैंने वेरिएबल बना लिया। और S1 के ज़रिए अब मैं क्या करूँगा, इसको एक्सेस करूँगा, फिर इसे और फिर इसे और इसी तरह से इसको एक्सेस कर लूँगा। चलें जी, यहाँ पर मैं लिखता हूँ S1 dot student ID is equal, यहाँ पर मैं रख देता हूँ 71, स्टूडेंट ID 71 है अब। ओके, इसी तरह से मैं स्टूडेंट नेम को भी एक्सेस करूँगा यहाँ पर डबल कोट्स में, क्योंकि उसकी डाटा टाइप स्ट्रिंग है स्टूडेंट नेम की, SN की यहाँ पर स्ट्रिंग है, तो इसलिए यहाँ पर डबल कोट्स में वैल्यू देंगे। मैंने नेम यहाँ पर रख दिया स्टूडेंट नेम नवीद, इसको मैंने सेव किया। और इसी तरह से दूसरा डाटा टाइप भी आप ये वाले भी एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल मैंने दो को एक्सेस किया और इनकी वैल्यू को शो करवाना है, तो मैं सी आउट के ज़रिए वैल्यू को शो करवा दूँगा। पहले ये वैल्यू मैं शो करवा देता हूँ, इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया, यहाँ पर पेस्ट करते हैं, यहाँ से इंडेल के ज़रिए न्यू लाइन पर आ जाएंगे और यहाँ पर हम स्टूडेंट नेम को भी शो करवा देंगे। ओके, इसे मैं बिल्ड एंड रन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले वैल्यू स्टोर, पहले मैंने ये डाटा टाइप 1 की स्ट्रक्चर के ज़रिए स्टूडेंट, ठीक है, इस डाटा टाइप के ज़रिए मैंने एक वेरिएबल बनाया S1 का नाम का, और S1 के ज़रिए मैंने इसको एक्सेस किया और इसमें वैल्यू स्टोर करवा दी 71, और फिर इसको एक्सेस किया, इसमें वैल्यू स्टोर करवा दी नवीद। तो फिर इसके बाद मैंने इसकी वैल्यू को यहाँ पर शो करवाया तो जो 71 शो हो रहा है, एंड के ज़रिए यहाँ से न्यू लाइन पर आ गए। फिर SN की वैल्यू जो है वो नवीद जो है जहाँ पर मैंने स्टोर की थी वो यहाँ पर शो हो रही है, ठीक है। इस तरह से आप कर सकते हैं, इनको भी आप एक्सेस कर सकते हैं S1 के ज़रिए अगर आप चाहें तो। तो अब मैं चाहता हूँ कि इस डाटा टाइप की एक और, मैं इस डाटा टाइप का एक और वेरिएबल बनाऊँ, तो वो कैसे बनाएंगे, इसी तरह से पहले डाटा टाइप लिखेंगे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ S2, और इसी तरह से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं S2 dot student ID, और स्टूडेंट ID को आप वैल्यू साइन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर 67 ऐड कर दी। ओके, इसी तरह से आप स्टूडेंट नेम को भी एक्सेस कर सकते हैं, फारूक यहाँ पर स्टूडेंट नेम में रख दिया। यहाँ पर स्टूडेंट रिजल्ट भी मैं एक्सेस कर लेता हूँ इसका, जो डाटा मेंबर है या मेंबर है। तो अगर मैं वैल्यू ये स्टूडेंट नेम वाली शो करना चाहता हूँ तो इसके लिए मैं सी आउट यूज़ कर लेता हूँ, सी आउट, यहाँ पर एंडल भी ऐड कर लेते हैं ताकि न्यू लाइन पर आ जाए। इसको मैं बिल्ड एंड रन करता हूँ तो यहाँ पर ये देखें जी, पहले इसका डाटा शो हुआ है यहाँ पर ये सी आउट के ज़रिए ये दो, और फिर ये जो फ़ारूक शो हुआ है ये यहाँ से वैल्यू शो हुई है जो कि S2 की है, SN में वैल्यू रखवाई है। तो इस तरह से आप स्ट्रक्चर को डाटा टाइप के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप स्ट्रक्चर का इस तरह से आप यूज़ करना चाहते हैं स्ट्रक्चर वेरिएबल नेम के तौर पर, तो आप फिर इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम स्ट्रक्चर को इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर हम चाहें तो स्ट्रक्चर को इस तरह से डाटा टाइप बनाकर उसके वेरिएबल के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि जितने मर्ज़ी हम वेरिएबल बनाते जाएं और स्ट्रक्चर को हम यूज़ करते जाएं। ठीक है, स्ट्रक्चर को हम इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से भी। तो I think structure का शायद इस तरह से ज़्यादा यूज़ होता है, तो आप स्ट्रक्चर का इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको स्ट्रक्चर के बारे में क्लियर हो गया होगा कि स्ट्रक्चर होता क्या है। Now we can say that structure is a group of different data members और मेंबर्स और डिफरेंट data types. Okay, मैं अगेन दोबारा रिपीट करता हूँ, structure is a group of different members that are grouped together and each member contain maybe different data type, right? We can say that. उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है वो आपको समझ आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ilm ki justjo यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लें। Thank you so much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।